सुराबुद्दीन शेक फर्जी एंकाउंटर मामले में पुलीस अधिकारियों को बरी किये जाने के फैसले को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई कर रही जस्टिस रेवती मोहिते डेरे बदल दी गई है बॉंबे हाई कोट की वेबसाइट पर जारी नोटिस के मताबिक अब वो अपराधिक समिक्षा वाले आवेधनों की सुनवाई ना कर अग्रिम जमानत वाले मामले देखेंगी ये मामला अब जस्टिस साबरे की नई सिंगल बैच को सौपा गया है जस्टिस रेवती इस केस पर पिछले तीन हफ़तों से हर रो सुनवाई कर रही थी उन्होंने पांच में से चार याचिकाओं के सभी पक्षकरोनों की जिरा के ज्यादातर हिस्सा सुन लिया था बीत 21 फेबरी को जस्टिस रेवती ने इस केस की जाच एजनसी सीबियाई की हिचाई की थी उन्होंने कहा था कि सीबियाई अदालत की परियाप्त सहायता नहीं कर पा रही है जिसकी वज़े से इस पूरे मामले में पार दर्शिता नहीं है उनका ये भी कहना था कि सीबियाई आरोप मुक्त किये गए लोगों के खिलाफ सभी सबूतों को रिकॉर्ट पर रखने में विफल रही है